हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रैशनल और Irrational number के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं रैशनल नंबर्स की। Rational number देखिए, इसके नेम से ही क्लियर है कि रेशो, जिन नंबर्स को हम रेशो की फॉर्म में लिख सकते हैं वो सारे नंबर्स Rational नंबर्स होते हैं। यहाँ पे कोई भी दो नंबर लिया अपन ने, P and Q, P and Q, इनको अगर रेशो की फॉर्म में लिखते हैं एंड पी एंड क्यू जो दोनों नंबर लिए हैं ये इंटीजर से बिलोंग करते हैं। It means P and Q belongs to Z. यहाँ पे एक कंडीशन है Rational number होने के लिए कि Q is not equal to zero, कि क्यू की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। अगर अपने क्यू की वैल्यू जीरो ले लेते हैं तो P upon zero is equal to infinite, वो नंबर इनफाइनाइट हो जाता है, तो वो Rational number नहीं होगा। Rational number वो होता है जिसको रेशो की फॉर्म में लिख सकते हैं और P and Q belongs to Z और Q की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। इसके एग्जांपल्स देख लेते हैं। Three by seven, twenty two upon seven, मतलब कोई भी एग्जाम्पल जिसको हम रेशो की फॉर्म में लिख सकते हैं वो सारे Rational number होते हैं। अब यहाँ पे देखिए जितने भी इंटीजर्स हैं zero plus minus one plus minus two plus minus three and so on, ये सारे नंबर्स Rational number होंगे। अब देखिए कि इनको हम रेशो की फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं। कोई भी नंबर हो उसके अपॉन में हम वन लगा सकते हैं, जैसे one upon one, two upon one, इनकी वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा। तो ये रेशो की फॉर्म में भी बन गए और इनके नंबर, इनकी वैल्यू में भी कोई चेंज नहीं आ रहा, तो ये Rational number है। It means जितने भी इंटीजर्स होते हैं zero including zero, zero plus minus one plus minus two plus minus three, ये सारे नंबर्स Rational number होंगे। अब नेक्स्ट बात करते हैं रूट फोर, रूट सिक्सटीन, ये सारे परफेक्ट स्क्वायर हैं। जितने भी परफेक्ट स्क्वायर होते हैं वो सारे Rational number होते हैं, क्योंकि इनको रूट फोर को अपने लिख सकते हैं टू, रूट रूट ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं फाइव। तो जितने भी परफेक्ट स्क्वायर वाले नंबर होते हैं वो भी Rational number होंगे। नेक्स्ट देखिए one point four, two point two five, इनमें देखिए टू वन पॉइंट फोर में डेसिमल के बाद अगर अपने इसका डेसिमल हटाते हैं वन पॉइंट फोर, इसका डेसिमल हटाने के लिए डेसिमल के बाद जितने भी नंबर हैं उतने जीरो लगा देते हैं, वन पॉइंट फोर अपॉन टेन, तो ये रेशो बन गया fourteen upon ten, fourteen upon ten. It means ये रेशो की फॉर्म में आ गया, तो इसको हम Rational number बोल सकते हैं। नेक्स्ट देखिए टू पॉइंट टू फाइव, यहाँ से इसका डेसिमल हटाने के लिए क्या करेंगे, जितने डेसिमल के बाद जितने नंबर्स हैं उतने जीरो लगाएंगे। टू पॉइंट टू फाइव, इसका डेसिमल हटा दिया, डिवाइड में टू जीरोज लगा दी, तो इसका रेशो आ गया टू ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड। इसको रेशो की फॉर्म में लिख सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये Rational number है और ये नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, one point five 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 five, ये एक नॉन टर्मिनेटिंग नंबर है कि इसका कभी एंड नहीं हो रहा, तो इसको अपने ये भी लिख सकते हैं one point five one point five बार। इसको सोल्व करने का मेथड होता है कि जितने नंबर्स पे बार होता है उतने ही नाइन लगा देते हैं। इसको सोल्व करने के लिए वन पॉइंट फाइव बार है, इसको सोल्व करने के लिए क्या करेंगे, वन प्लस जितने नंबर्स पे बार है उतने ही डिवाइड में नाइन लगाएंगे। तो देखिए one plus five upon nine, ये इसका सॉल्यूशन होता है। Is that clear? Next two point seven six पे बार, इसका मतलब क्या हुआ कि सेवन सिक्स जो पैटर्न है ये यहाँ पे रिपीट हो रहा है। टू पॉइंट सेवन सिक्स बार का मीनिंग है seven six seven six seven six, कि ये पैटर्न चलता रहेगा, कभी एंड नहीं होगा। तो इसको सोल्व करने के लिए जितने नंबर्स पे बार होता है डिवाइड में उतने ही नाइन लगाते हैं। तो इसको सोल्व करने के लिए टू प्लस सेवन सिक्स है तो यहाँ पे सेवेंटी सिक्स लिख दिया, डिवाइड बाय जितने नंबर्स पे बार है उतने नाइन लगा दिए, नाइन नाइन, ये इसका सोल्यूशन हो गया। और इसको हम रेशो की फॉर्म में लिख सकते हैं, तो ये एक Rational number है। एंड ये एग्जांपल देखिए वन सेवन पॉइंट फाइव, यहाँ पे देखिए फाइव पे बार नहीं है, ओनली टू पे बार है। इसको सोल्व करने का मेथड होता है कि जितने नंबर्स पे बार होता है उतने तो हम डिवाइड में नाइन लगाते हैं, लेकिन जिस नंबर पे बार नहीं होता उतने हम जीरो लगाएंगे। तो इसका सोल्यूशन देखिए, सेवन प्लस फिफ्टी टू, जो न, जिस नंबर पे बार नहीं है वो नंबर भी माइनस करेंगे इसमें से, fifty two minus five upon जितने नंबर पर बार है उतने नाइन, तो अपॉन नाइन, वन पे बार है तो one one time nine, okay. Five पे बार नहीं है, जितने नंबर्स पे बार नहीं है उतने जीरोस। अब बात करते हैं Irrational number की। Irrational number के लिए ये तीनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। नंबर वन, उस नंबर में डेसिमल होना चाहिए, एंड सेकंड नॉन, वो नंबर नॉन टर्मिनेटिंग होना चाहिए। Non terminating means never ending, कि वो नंबर डेसिमल के बाद एंड नहीं होना चाहिए, चलता रहना चाहिए। एंड नेक्स्ट है non recurring. Non recurring means non repeating, कि वो नंबर में कोई भी पैटर्न रिपीट नहीं होना चाहिए। यहाँ पर आप एग्जांपल देख सकते हैं रूट टू, रूट टू की वैल्यू होती है one point four one four two one three five six two three seven and so on. मतलब ये नंबर चलता जा रहा है, ये नॉन टर्मिनेटिंग है, इसमें डेसिमल भी है एंड लास्ट कंडीशन है नॉन रिकरिंग।
मतलब इसमें कोई भी पैटर्न रिपीट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी वैल्यू है वो रिपीट नहीं होनी, रिपीट नहीं हो रही है, तो ये नंबर इरेशनल है। नेक्स्ट है रूट थ्री की वैल्यू देख सकते हैं ऐसे ही one point seven three two zero five zero eight zero, इसमें भी डेसिमल है, सेकंड कंडीशन नॉन टर्मिनेटिंग है and third non recurring, non repeating है, कोई भी पैटर्न रिपीट नहीं हो रहा, तो ये Irrational number है। ऐसे ही पाई की value one point three point one four one five nine, ऐसे ये वैल्यू चल रही है, तो ये भी Irrational number है। नेक्स्ट आपके पास है ये एग्जाम्पल्स ले रखे हैं, तो इनमें से आप बता सकते हैं कि कौन सा नंबर रैशनल है और कौन सा इरेशनल है। यहाँ पे देखिए two point four one seven six one seven six one seven six one seven six and so on, ये नंबर चलता जा रहा है। ये इसमें डेसिमल भी है, ये नॉन टर्मिनेटिंग भी है, लेकिन इसमें एक पैटर्न रिपीट हो रहा है one seven six one seven six one seven six. तो आप इस नंबर को ऐसे भी लिख सकते हो two point two point four one seven six, इन तीनों नंबर्स पे बार। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो लास्ट कंडीशन है इसकी नॉन रिकरिंग की, ये कंडीशन फुलफिल नहीं कर रहा, तो ये नंबर Irrational number नहीं हो सकता। तो ये नंबर है Rational number. इसको अपने रेशो की फॉर्म में लिख सकते हैं और जिनको रेशो की फॉर्म में लिख सकते हैं वो सारे नंबर्स Rational number होते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए two point four one seven six ये नंबर जो है इसको अपने रेशो की फॉर्म में लिख सकते हैं, तो ये Rational number हुआ। नेक्स्ट है रूट एट। रूट एट की वैल्यू अपने निकालते हैं तो ये इसमें डेसिमल भी आएगा और वैल्यू नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग दोनों होगी, तो ये नंबर होगा Irrational number. नेक्स्ट देखिए टू पॉइंट सेवन फाइव नाइन ये नंबर है, इसमें डेसिमल है और नॉन टर्मिनेटिंग नहीं है, ये नंबर है टर्मिनेटिंग क्योंकि आगे वैल्यू जिसकी चल नहीं रही है, ठीक है। एंड लास्ट है नॉन रिकरिंग, इसमें कोई पैटर्न भी रिपीट नहीं हो रहा, तो ये Irrational number तो हो नहीं सकता, तो ये Rational number होगा। Rational number के लिए इसको रेशो की फॉर्म में लिख सकते हैं, टू पॉइंट हटाएंगे ये तो सेवन फाइव नाइन, जितने के बाद डेसिमल है तो उतने जीरोज लगा देंगे, वन टू थ्री, तो ये इसकी रेशो फॉर्म आ गई। एंड नेक्स्ट है two seven twenty seven point one two four six nine one, ये देखिए इसमें डेसिमल भी है, नॉन टर्मिनेटिंग नंबर भी है और इसमें कोई भी पैटर्न रिपीट नहीं हो रहा, तो ये नॉन रिपीटिंग या नॉन रिकरिंग भी है, तो ये नंबर Irrational number होगा। नेक्स्ट है सेवन पॉइंट सेवन बार, इसमें पैटर्न रिपीट हो रहा है, तो ये Irrational number तो हो नहीं सकता, इसलिए ये है Rational number. I hope आपको समझ आया होगा। Thank you.